हेलो फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अरहर दाल की एक रेसिपी जो कि आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और उसमें मैं पालक डाल के बनाऊँगी, अलग तरीके से बनाऊँगी और इसमें लास्ट में एक चीज़ ही डाल दो तो आपका दाल और भी दोगुना अच्छा लगेगा और मैं इसे अलग तरीके से बनाना आपको सिखाऊँगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ ले लिया है अरहर दाल एक कप और यहाँ मैंने पालक का कट करके रखा है और इसमें डालने वाले मसाले मैंने ले लिया है जो कि पाँच छः लहसुन को मैंने चॉप करके रखा है और यहाँ थोड़ा अदरक को भी मैंने चॉप करके रख दिया है और यहाँ एक प्याज को चॉप करके रखा है और यहाँ मैं दो टमाटर ले रही हूँ। तो इसके बाद ये देखिए, ये सब मसाला हमारा रेडी हो गया है दाल बनाने के लिए। तो पहले हम ये दाल लेके इसे पहले धो लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ मैंने दाल को धो लिया है। धोने के बाद इसे प्रेशर में डाल देते हैं। और प्रेशर में देने के बाद यहाँ डाल देंगे एक गिलास पानी और यहाँ टमाटर भी इसमें हम डाल देंगे। तो देखिए, यहाँ मैंने पानी दे दिया है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो आप छोटा चम्मच से एक चम्मच और ये डेढ़ चम्मच नमक डाल दीजिए और इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसे हम प्रेशर से सीटी दे देंगे। तो देखिए, प्रेशर से मैंने दो सीटी ही दिए हैं, दाल बिल्कुल भी अच्छे तरीके से गल गया है। तो देखिए, ये अच्छी तरीके से गल गया है दाल। देखिए कितने अच्छे तरीके से गल गया है। चलिए इसे हम साइड में कर देते हैं। उसके बाद कढ़ाई गरम कर लेते हैं। इसका हमें छौंक देना है। तो बस पहले तेल डाल दीजिए, सरसों का तेल। इसमें डाल देंगे थोड़ा हींग और हींग डालने के बाद यहाँ डाल देंगे सूखे लाल मिर्च दो। और लाल मिर्च होने के बाद इसमें डाल देंगे बड़ी, तीन बड़ी मैंने डाल दिया है। ये उड़द दाल की बड़ी मैंने बनाई थी उसे। तो ये टेस्ट दाल में और भी दो गुना आपका बढ़ा देगा। तो बस ये डाल दीजिए। तो बड़ी थोड़ा सा ही लाल होने के बाद इसमें डाल देंगे जीरा। और जीरा डालने के बाद यहाँ डाल देंगे थोड़ा सा ही अज अजवाइन। तो देखिए यहाँ थोड़ा अजवाइन डाल दीजिए। और यहाँ डाल देंगे हरी मिर्च। और यहाँ डाल देंगे ये जो लहसुन को हमने बारीक कट करके रखे थे उसे। और यहाँ डाल देंगे अदरक। ये सब डाल के चलिए अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेते हैं। दाल में अगर आप बड़ी डालते हैं तो आपका दाल और भी टेस्टी लगता है। तो उसके बाद चलिए यहाँ डाल देते हैं प्याज।
प्याज डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। प्याज को ज़्यादा नहीं पकाएँगे, बस थोड़ा सा ही पकाएँगे। तो यहाँ प्याज हो गया है, अभी डाल देते हैं कुछ ड्राई मसाले जो कि आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और यहाँ डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला। और उसे डालने के बाद ये जो टमाटर का हमने दाल से निकाल दिए थे, उसे डाल देंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं उसमें। तो बस अच्छी तरह से इसे हम इसमें फेंट लेते हैं ये टमाटर को। तो ये मसाले हो चुका है, उसके बाद डाल देंगे पालक। पालक डालने के बाद इसे अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेते हैं। पालक को दो मिनट तक इस तरह से हम पकाएँगे, उसका कच्चापन चला जाए। तो ये देखिए, ये पालक दो मिनट हो चुका है, बहुत अच्छी तरीके से ये गल गया है इसमें। तो चलिए ये पालक अब हम इसमें डाल देते हैं ये दाल। तो दाल डालने के बाद यहाँ हम इसे और दो तीन मिनट इस तरह से छोड़ देते हैं उबालने के लिए। तो देखिए दो तीन मिनट हो गया है, दाल में उबाल आ गया है, बहुत अच्छी तरीके से दाल हमारा बनके तैयार हो गया है। तो लास्ट में आप आधा चम्मच इसमें चीनी डाल दीजिए तो टेस्टी लगेगा। और अभी हम गैस ऑफ़ कर देते हैं, उसके बाद यहाँ हम डाल देंगे यह रोस्टेड जीरा पाउडर। तो भुना हुआ जीरा पाउडर। तो देखिए दाल हमारा बन के तैयार हुए, बहुत अच्छी तरीके से बन के तैयार हो गए। आप इसे रोटी के साथ, भात के साथ खा सकते हैं। मैंने इसे अलग तरीके से बनाया है, आप ज़रूर मेरे बताए हुए चीज़ों से आप एक बार बना के खाइए। कैसा लगा मुझे आप कमेंट करके बताइए। अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट दीजिए और शेयर भी कीजिए।